ये एक टॉपिक उन लोगों के लिए है जो शादी के प्रोसेस में लगे हुए हैं, आई I mean mean, अपने रिलेशनशिप को हील करने में लगे हुए हैं और अचानक से उन्हें पता चल रहा है कि उनके पार्टनर की शादी कहीं और फिक्स हो गई है या कोई लड़की देखने वो गए हैं या देख रहे हैं या कोई थर्ड पर्सन है वहाँ पे, तो उनको देख करके सुन करके आप लोग टेंशन में आ जा रहे हैं। जबकि मैं हमेशा ये कहती हूँ कि कुछ भी नेगेटिव है उसमें पॉजिटिविटी को ढूंढिए। अब आप लोग सोचेंगे कि जब वहाँ पे कोई दूसरी लड़की को देखने जा रहे हैं शादी के लिए तो उसमें पॉजिटिविटी कैसे ढूंढे, राइट? उसमें पॉजिटिविटी इस तरह से ढूंढेंगे आप कि आप लोग ये सोचिए कि अब जब आपके पार्टनर्स किसी दूसरी लड़की को देखने जा रहे हैं या शादी के लिए पेरेंट्स के साथ जा रहे हैं, तो अब उनके पास एक ऑप्शन है, ठीक है। हम इंसानों में एक फितरत होती है कि हम कंपैरिजन बहुत अच्छे से करते हैं चीज़ों की, राइट right? अभी जब आप अकेले अपने गुण को गुणवाने गिनवाने में लगे हो तो सामने वाला आपके गुणों को परख ही नहीं रहा, समझ ही नहीं रहा। लेकिन जैसे ही वो किसी और को मिला है, किसी और को मिलेगा, तब वो उसकी चीज़ों को देखेगा एंड आपकी क्वालिटी को देखेगा, ऑब्वियसली कंपेयर करेगा। तो आप लोग यहाँ पे इस चीज़ को ऐसे Positive लीजिए कि अभी तक जो मैं आ, हम उसे बताना चाहते थे, जो नहीं वो समझ रहा कि हमारे अंदर क्या क्वालिटी है, उसके लिए हम कितने केयरिंग हैं, अंडरस्टैंडिंग है एंड uh, कितना ध्यान रखते हैं हम उसका, वो सब चीज़ें उसको पता चलने लगेंगी, आपकी क्वालिटीज़ उभर के सामने आने लगेगी and he will start thinking of you. So instead of you know परेशान होने के कि अब he is going there, पता नहीं कहीं पसंद ना आ जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए, तो इससे बेटर है उसको पॉजिटिवली लीजिए। Positive लेकर के ये सोचिए, सिर्फ एक थॉट बनाइए कि कोई बात नहीं, अब मेरी क्वालिटी सामने नजर आएंगी and he will start praising me. Okay, जो मेरी यूनिक क्वालिटी है, हर इंसान में अपनी अपनी कुछ यूनिक क्वालिटीज़ होती हैं, ओके, जो कोई दूसरा नहीं कर सकता, जो आप कर सकते हो, तो वो क्वालिटीज़ उनको नज़र आएंगी एंड फिर वो आपको वैल्यू देना शुरू करेंगे। एंड ऑब्वियसली जब वैल्यू मिलेगी तो उनको आपकी याद आएगी, आपके लिए फिर वो सोचना शुरू करेंगे, आपके लिए काम करना शुरू करेंगे। सो, इस सिचुएशन में प्लीज़ इस तरह से पॉजिटिवली सोचिए एंड पॉजिटिविटी के साथ उसको हैंडल कीजिए। ओके, don't start crying कि अब ऐसा हो रहा है, अब तो मेरा मेरा बिल्कुल ही ख़त्म हो गया, मेरी तो कहानी ख़त्म हो गई। इस तरह से मत सोचिए, कहानी तो अभी शुरू हुई है। ओके, कहानी तो अभी शुरू हुई है, अब आपकी बारी है कि हाँ आप अपनी चीज़ों को प्रेजेंट कर सकते हो बिना कुछ किए, बिना कुछ किए आपकी क्वालिटीज़ निकल के आएंगी। सो that's all इस टॉपिक पे, क्योंकि बहुत लोग परेशान थे कि ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, किस तरह से उसको देखें सोचें, समझ नहीं आ रहा था। तो ये एक पर्टिकुलर वीडियो मैंने बना दिया सबके लिए कि आप लोग आराम से इस इस तरह की सिचुएशन से कैसे उसको पॉजिटिवली लेंगे एंड कैसे बाहर निकलेंगे। So that's all and God bless you all. Thank you so much.